Hello friends, welcome back to my channel. हमारे चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम जानेंगे cement Bulker की अनलोडिंग किस प्रकार से की जाती है batching plant में। तो ये जो Bulker है ये अनलोडिंग पॉइंट पे लगा हुआ है। इसको अनलोड करने के लिए blower की ज़रूरत पड़ती है, जो कि काफ़ी एयर देता है और टैंक में एयर जाता है, उसके माध्यम से अनलोडिंग होती है। ये दो पाइपें हैं, इसमें एक cement साइलो में जाने के लिए, एक प्रेशर टैंक में जाने के लिए Bulker में। तो Bulker में जो ये जो पाँच इंच डाया का पाइप है उससे cement जाता है और चार इंच डाया वाले पाइप से, होस पाइप से एयर जाता है। और एयर जैसे टैंक के अंदर, Bulker के अंदर फुल होता है तो काफ़ी प्रेशर होता है, लगभग वन के जी के आसपास होता है क्यूबिक मीटर स्क्वायर। तो उतने दबाव के कारण से वो चलता है। और प्रेशर गेज भी दिया हुआ है Bulker में, और सेफ्टी वाल और एक वाल भी दिया है, जिसकी वजह से इस पे जो भी प्रेशर है, सेफ्टी डिवाइस को उसको कह सकते हैं Bulker के लिए, प्रेशर ओवर होने पे वो अनलॉक हो जाएगा। तो ये दो वाल लगे हैं, ये दोनों वाल खोलने से टैंक में प्रेशर जाने लगेगा। और एक ये वाल नीचे साइड लगा होता है, जो कि जो cement Bulker से जो नीचे साइड से निकलेगा, और ये एयर प्रेशर की पाइप है, तो इससे वाल खोल देते हैं, जो एयर जाता है थोड़ी थोड़ी फ्लो उसमें भी जाती है cement के साथ, जो कि आराम से लाइन चोक नहीं होती, चला जाता है। कभी भी मेन वाल cement का खोलने से पहले ये एयर प्रेशर की पाइप बाईपास जो लगी हुई है उसको ओपन करना ज़रूरी है। बिना उसके यदि cement का खोल देंगे तो थोड़ी देर में लाइन चोक हो जाएगी। और ये जो टैंक है इसमें दोनों साइड से एयर जाता है, तो वाल एक ही जगह है और टैंक वाल किसी भी जगह हो सकता है। अभी तो इसमें जो एक ही जगह है वहाँ से दोनों साइड को मैनेज किया जाता है। और एक वाल यहाँ पे दिया होता है, जैसे कि कोई लाइन चोक हो गई या पाइप आगे फट गई, हमको बंद करना है तो टैंक के अंदर प्रेशर रहेगा, तो ये ऊपर का हम कैप यदि खोलने की ज़रूरत पड़ेगी तो नहीं खोल सकते हैं। और यदि cement का मेन वाल भी प्रॉब्लम कर रहा है तो हमें उस कंडीशन में इस वाल से प्रेशर निकाल सकते हैं। तो उसके नीचे ये एक मेन वाल होता है, यहाँ से ये डायरेक्ट टैंक से है, तो कोई प्रॉब्लम होती है या कोई मॉइस्चर की वजह से कुछ भी फंस जाता है, इसको खोलना है तो वहाँ से सबसे पहले प्रेशर जीरो करना है, वाल खोल के प्रेशर पूरा रिलीज करना है। और ये ऊपर साइड में तीन कैप हैं, इस कैप को लोडिंग पॉइंट पे खोल दिया जाता है, अनलोडिंग पॉइंट पे ये कैप टाइट रहती है और ये कैप एयर टाइट रहती है, मतलब इसके अंदर का एयर नहीं आता है। कभी ओरिंग ओवर सील कटी है इसकी तो थोड़ा थोड़ा एयर आ जाता है, उससे प्रॉब्लम नहीं होती है। उससे यही होगा कि Bulker में थोड़ा सा प्रेशर कम होगा, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, थोड़ा एयर रिलीज हो जाए तो।
तो यहाँ ये तीन कैप होते हैं और ये अनलोडिंग पॉइंट पे लगा हुआ है तो जिसमें से दो, एक पाइप तो सीधा चली जा रही है सेलो के टॉप पे, दूसरा कंप्रेसर से जुड़ी है। और इस पाइप में बिल्कुल थोड़ी हीट एयर आती है, जिसकी वजह से जो cement है वो हीट होके सैलो के अंदर जाता है और हीट cement कभी जल्दी चोक होने का डर नहीं रहता है और आसानी से उसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है। तो इसका अनलोडिंग इसी प्रकार से होता है cement Bulker का। तो इस Bulker को अनलोड होने में समथिंग यदि आपका प्रेशर अच्छा है, वन के जी के आसपास है तो वन आवर लगेगा। वन आवर के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। वन के जी से नीचे है तो मान के चलिए कि डेढ़ से टू आवर में एक अनलोड हो जाएगा। तो आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा? तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये मेरा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा। यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपने कर लिया है तो थैंक यू.